तो Yes Bank के नतीजे जो हैं उम्मीद से कम रहे हैं। बैंक का प्रॉफिट और नेट इंटरेस्ट इनकम भी बढ़ा है, लेकिन इसके साथ ही स्लिपेजेस में भी काफ़ी बढ़ोतरी हुई है और प्रॉफिट भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो नीचे आया है। कासा भी बहुत एनकरेजिंग नहीं है। नतीजों को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। बैंक के managing director and C E O Prashant ji हमारे साथ हैं। प्रशांत कुमार जी, प्रशांत जी बहुत बहुत स्वागत है आपका सी एन बी सी आवाज़ पर।
धन्यवाद।
बताइए सर, कैसे रहे नतीजे, हमारे दर्शकों को समझाइए।
देखिए, मैं आपकी सुन रहा था नतीजों की जो कमेंट्री है।
हम्म हम्म
अगर आप देखें Slippage, हमारी Slippage पिछले साल इसी क्वार्टर की Slippage से पचास परसेंट है।
हम्म।
पिछले साल ये दो हज़ार करोड़ की Slippage थी जो एक हज़ार करोड़ आ गई है। और दूसरी बात है कि इसके अंदर एक दो अकाउंट थे जो कि अनएक्सपेक्टेड थे। अदरवाइज जो Slippage की हमारी गाइडेंस साल के शुरू में थी कि दो परसेंट Slippage के अंदर हम लोग रहेंगे, तो हम बिल्कुल उसी लाइन पर चल रहे हैं। जहां तक प्रॉफिट की बात है तो प्रॉफिट में हमारी पचास परसेंट का इंक्रीज है वाई ओ वाई। पिछले क्वार्टर इसलिए कंपैरिजन मैं नहीं कहूंगा कि थोड़ा ठीक होगा, क्योंकि हमेशा फोर्थ क्वार्टर में आपकी अदर इनकम के अंदर काफी ज्यादा बढ़ोतरी होती है। तो अगर आप देखें तो वाई ओ वाई प्रॉफिट में पचास परसेंट की ग्रोथ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी अगर आप ट्रेजरी गेन्स जो कि पिछले साल क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट की मूवमेंट की वजह से था, अगर उसको निकाल दें तो हमारा जो कोर ऑपरेटिंग प्रॉफिट है उसके अंदर भी हमारी बत्तीस परसेंट की ग्रोथ है। इसी तरह नेट इंटरेस्ट इनकम में भी वाई ओ वाई में तैंतीस परसेंट की ग्रोथ है। हमारा कासा रेशियो पिछले दो साल में पाँच सौ बेसिस पॉइंट से बढ़ा है। ये छब्बीस परसेंट था जो कि आज की डेट में कोई इकतीस परसेंट। और हमारी कासा डिपॉजिट की ग्रोथ हमारी ओवरऑल डिपॉजिट ग्रोथ से डबल चल रही है। तो अगर आप देखें तो हम हम लोग बहुत ये कहूँगा कि हम अपनी स्ट्रेटेजी के हिसाब से, हमारे टारगेट के हिसाब से हम लोग बिल्कुल उसी दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। और रिकवरी के भी हमने टारगेट जो पाँच हज़ार करोड़ के दिए थे पूरे साल के, पहले क्वार्टर में ही हमने एक हज़ार पाँच सौ बत्तीस करोड़ की रिकवरी और अपग्रेड कर ली है। तो जो हमारी गाइडेंस थी मार्केट को, हम बिल्कुल उसी लाइन के आगे चल रहे हैं।